दस साल से सरकार है भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा के अंदर। मैं आपसे पूछता हूँ, आपके बच्चों के लिए रोजगार दे पाए कि नहीं दे पाए? एक एक गली में, एक एक मोहल्ले में, एक एक शहर में, एक एक गाँव में बेरोजगार बच्चे भटक रहे हैं, बेरोजगार युवा भटक रहे हैं। और ये ऐसी योजना लेके आते हैं अग्निवीर योजना, जिसमें ये कहते हैं कि चार साल नौकरी करा के हमारे बच्चों को रिटायर कर देंगे फौज से। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, जो सरकार आपके बच्चों को भरी जवानी में रिटायर करना चाहती है, ऐसी भारतीय जनता पार्टी को राजनीति से रिटायर कर दो इन चुनाव में आने वाले चुनाव के अंदर। ये जो ताकत आम आदमी पार्टी के साथ जुड़ी है, ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि हम आपके मूलभूत काम कराने में यकीन करते हैं। पूरे हिंदुस्तान में नजर घुमा के देखो, कौन है जो बीजेपी के साथ लड़ाई लड़ रहा है आज के दिन, कौन है जो इस तानाशाह सरकार के साथ संघर्ष कर रहा है आज के दिन में। बड़े बड़े नेताओं ने घुटने टेक दिए भारतीय जनता पार्टी की तानाशाही के सामने, बड़े बड़े नेताओं ने बीजेपी के पटके पहन लिए, बड़े बड़े व्यापारियों ने घबरा करके भारतीय जनता पार्टी के सामने घुटने टेक दिए, बड़े बड़े अखबारों ने, पत्रकारों ने भारतीय जनता पार्टी के सामने घुटने टेक दिए। लेकिन एक अकेला शख्स जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर बीजेपी की आँख में आँख डाल के उससे लड़ाई लड़ रहा है, वो आपके हरियाणा का लाल अरविंद केजरीवाल है। अरविंद केजरीवाल आपकी लड़ाई लड़ रहा है। केजरीवाल जी ने गारंटी दी है हरियाणा की हर महिला को एक हजार रुपए सम्मान राशि हर महीने देने का काम करेगी आम आदमी पार्टी की सरकार। ऐसी सोच गरीब के लिए, आम आदमी के लिए कोई और सरकार नहीं रख सकती। किसी पार्टी ने आपके लिए काम नहीं किया। और यहाँ पर आपके जो भी आज तक विधायक बनते आए, किसी ने नशे का कारोबार कर लिया, किसी ने प्रॉपर्टी का कारोबार कर लिया, ना किसी ने किसानों की सोची, ना किसी ने जवानों की सोची। इसलिए इस बार आपसे एक मौका मांगने के लिए आए हैं। ये बीजेपी वाले आपको चुनौती दे रहे हैं। बीजेपी वाले कह रहे हैं हरियाणा के बेटे अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल दिया, कर लो तुम क्या कर सकते हो। तो अब जवाब देने का वक्त है। इनको बता दो कि जिस पार्टी ने अरविंद केजरीवाल को जेल में डाला उसकी एक भी सीट भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में आने नहीं देंगे।